हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे भाइयों का कमेंट जो है कि हम बाइक ओला उबर रैपिडो में चलाने से कितनी इनकम है और क्या है नहीं है, सब जानकारी देना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगा, किसी और को देख के ये ओला उबर रैपिडो में ना जाओ। जो आप कर रहे हो वो सही है। किसी और को देख के, किसी और की सोच के कि हाँ भाई वो इतना कमाता है, वो इतना कमाता है, वो सब मत देखो आप। आप अपनी खुद देखो आप क्या कर रहे हो, किसमें आपकी गुजारा नहीं है। लेकिन मैं ये करूँगा, आप नौकरी छोड़ के, अगर कहीं आप नौकरी कर रहे हो, अगर आपको लगता है कि हम नौकरी छोड़ के हम ओला उबर में बाइक चलाएंगे, टैक्सी चलाएंगे, कुछ चलाएंगे तो हम ज़्यादा इनकम होगा, ऐसा कुछ नहीं है मेरे दोस्त, ऐसा कुछ नहीं, सब कहने की है। जब जाओगे तो पता चलेगा। मैं खुद आज आपको इसी वजह से मैं वीडियो बना रहा हूँ, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे तो मैं यही सोच के वीडियो बना एक बार मैं आपको दिखा दूँ कि हम कैसे, क्या है नहीं है, क्या काम है नहीं है। क्योंकि मैं तो फर्स्ट टाइम यही कहूँगा कि अगर पार्ट टाइम में करना चाहते तो सही है, अगर फुल टाइम चाहते हो कि हम नौकरी छोड़ के, ड्यूटी छोड़ के हम फुल टाइम में करें तो कोई फ़ायदा नहीं है। शरीर ही जाएगी, शरीर की थकावट ये है वो है, बाइक की माइलेज, उसके बाद जो क्या होता है ना कि हम जोड़ते हैं कि हाँ चलो आज हमने कमा लिया पाँच सौ रुपये का काम कर लिया, लेकिन आप ये नहीं उसमें जोड़ते हो कि पाँच सौ रुपये में हमने पेट्रोल हमारी कितनी की गई और जो हमारी बाइक कितने किलोमीटर चली है वो सर्विस क्या होगा, सर्विस में क्या मेंटेन आएगा, क्या खर्चे आएगा नहीं आएगा, वो सब हम नहीं सोचते। हम सिर्फ ये सोचते कि हमने आज पाँच सौ रुपये का काम करा, पाँच सौ रुपये का काम करा वो तो ठीक है, आपने पाँच सौ रुपये का काम करा, लेकिन ये भी तो आप देखो कि हम पाँच सौ रुपये के काम किए लेकिन उसमें हमने क्या किए नहीं किए, आप कुछ नहीं देखते हो, बस ये देखते हो कि हमने पाँच सौ रुपये के। चलिए समय गवाए बिना मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने कितने का काम किया और कितने का काम करूँगा। तो ही मैं दिखाता हूँ आपको। मैं rapido, ओला, उबर तीनों ऐप में चला रहा हूँ अभी फ़िलहाल वीडियो बनाने के लिए, तीनों ऐप में लॉगिन करता हूँ।
वीडियो आप स्किप मत करना, अगर आपने वीडियो स्किप की तो आप कुछ नहीं समझ पाओगे, फिर अधूरे रह जाओगे। इससे बढ़िया है कि वीडियो स्किप मत करना, एक से लेकर पूरी सेकंड तक का वीडियो देखना, कोई भी वीडियो मत छोड़ना। एक भी स्किप करोगे तो फिर आपको समझ नहीं आएगा।
चलिए मैं दिखाता हूँ, मैं पहले फ़ोन ऑन करूँ अपना। फ़ोन ऑन कर दिया। अब हम आते हैं
rapido में। ये हमने पहले रैपिडो ऑन करी और ये हम पहले दिखाते हैं आपको अपना अर्निंग, हमने कितने अर्निंग अर्निंग करी कल। हम स्टोरी में जाते हैं, हम देखते हैं सत्ताईस सितंबर का। हमने सत्ताईस सितंबर में एक ही ऑर्डर आया हमारा नौ किलोमीटर का। आप देख सकते हैं जो हमने मॉडल टाउन से पिकअप किया था और कृष्णा बिहार भलसवा के पास मैंने उसको ड्रॉप किया था। तो ये देखिए हम इसमें क्या है, पचासी रुपये का हमारा ट्रिप बना था। कैश जो हमने कलेक्ट किया था पचासी रुपये का करा था, उसमें से हमने छियासठ रुपये अर्निंग अर्निंग करी। चौदह रुपया तो बेस फायर है ही। उसके बाद ये सत्ताईस मिनट का छः रुपया नाइन्टी नाइन समझो सात रुपये दिया और नौ किलोमीटर का तिरपन रुपया दिया। दस किलोमीटर समझो नाइन पॉइंट एटी नाइन है, दस किलोमीटर समझो आप इसको, इसमें हमको दिया तिरपन रुपये। प्लेटफॉर्म चार्ज है वो कट गया हमारा सात रुपये और बाकी के सारे वो के मतलब अट्ठारह रुपये इसका कमीशन चला गया। समझो पचासी रुपये की राइड में अट्ठारह रुपये की कमीशन। अब बताओ इसमें हम तेल का हमारा कहाँ गया, सर्विस कहाँ गई, मेहनत कहाँ गई। छियासठ रुपये मिला पचासी रुपये के इसमें। चलो फिर मैंने एक में मुझे इसमें अच्छा नहीं लगा तो फिर मैं चलो इसको मैं बंद कर दिया, ये ऐप मैंने बंद कर दिया, ये ऐप मैंने बंद कर दिया, इसको मैंने हटा दिया। उसके बाद मैंने उबर में चालू करी, उबर चालू करी, दिखाते उबर का इनकम। अर्निंग। नेट बड़ा स्लो चल रहा है आजकल। तो ये देखो पाँच सौ इक्कीस रुपये का आ, ऐसे नहीं, ऐसे तो बाद बाकी दिन का भी आ जाएगा। ये मैंने स्टार्ट किया था कल, मैंने काम किया चार सौ नब्बे रुपये का। चार ट्रिप मैंने क्या वो करी, ऑनलाइन रहा चार घंटे चौवन मिनट, पाँच घंटे ऑनलाइन रहा, मैंने चार ट्रिप कंप्लीट करी। मेरा कुल जो है पाँच सौ पंद्रह रुपये का इनकम हुआ। उसमें देखो इसका प्लेटफॉर्म फ़ी कितना कम है, उबर का बेस्ट है। नाइन्टी वन रुपये का एक ट्रिप था, नाइन्टी वन रुपये का नौ किलोमीटर का ट्रिप था, नाइन्टी वन वन रुपये का, समझो कि दस रुपये किलोमीटर मिला। उसमें इसका मुझे मिला कैश कलेक्टेड मैंने एट्टी नाइन करा। ये देखो नाइन्टी वन रुपये का पहला राइड मैंने उबर में शुरू करी थी।
तू क्यों आ रहा है, तू हट जा। बारह बज के मैंने पहले रैपिडो में एक करी, उसके बाद मैंने इसको बंद करके बारह बज के एक ड्रॉप किया था मैंने। बारह बज के बत्तीस एम पे सुबह ड्रॉप किया था मैंने। नाइन्टी वन रुपये का ट्रिप मिली थी ये। उसके बाद दूसरा ट्रिप ली नाइन्टी टू रुपये का, आठ पॉइंट सात किलोमीटर का। मैंने अट्ठारह मिनट सोलह किलो सोलह सेकेंड में एक ट्रिप कंप्लीट करी थी, वो नाइन्टी टू पॉइंट सत्तर रुपये उसका मिला था। एक राइड कस्टमर ने कैंसिल कर दिया था। एक दूसरा देखो, मैंने पैकेज पैकेज लिया था दस किलोमीटर का, एक सौ छब्बीस रुपये मुझे मिला, एक सौ छब्बीस रुपये बहत्तर पैसे। उसमें मुझे कैश मिला था एक सौ पच्चीस रुपये। एक ये हो गया। और दूसरी मैंने लास्ट ट्रिप करी थी, आ, लास्ट नहीं फर्स्ट ट्रिप, सॉरी वो तो लास्ट ट्रिप का था जो शुरू से आप देख रहे हैं। फर्स्ट ट्रिप मैंने करी थी दो सौ पाँच रुपये का पहली ट्रिप मुझे मिली थी बत्तीस किलोमीटर का, दो सौ पाँच रुपये का। सत्रह रुपये मैंने क्या, दो सौ सत्रह रुपये इसमें मुझे अर्निंग हुआ। दो सौ पाँच रुपये की तो ट्रिप थी, दो सौ सत्रह रुपये का वो हुआ। जो मुझे ये मिला था कितने किलोमीटर का है, छत्तीस पॉइंट बत्तीस पॉइंट छः किलोमीटर। तो इसमें इसका प्लेटफॉर्म चार्ज जो है बारह रुपये कटा है। दो सौ सत्रह रुपये कैश मैंने कलेक्ट करी थी, दो सौ पाँच रुपये मुझे मिला, बारह रुपये कटा है। तो इसमें मैंने ये देखो बत्तीस किलोमीटर और दस किलोमीटर, बत्तीस दस बयालीस और एक चार पॉइंट और छः पॉइंट, तिरचालीस किलोमीटर और आठ किलोमीटर, तिरचालीस और आठ तिरपन, नहीं नहीं इक्यावन और सात पॉइंट है और नौ, इक्यावन नौ समझो साठ किलोमीटर में मैंने अर्निंग करी थी। सात साठ किलोमीटर में चार सौ नब्बे रुपये का, चार सौ नब्बे रुपये का अर्निंग करी थी। चार टिप मैंने करी थी, कुछ नहीं, चार चार घंटे चौवन मिनट ऑनलाइन रहा था बस। इसमें कल की मेरी चार सौ नब्बे ये हो गया और साठ रुपये उसमें था, तो पाँच सौ पचास हो गया। इसको ही बंद करते हैं। अब आते ओला पे। ओला मैंने एक ही राइड करी थी चौहत्तर रुपये की। इसका भी आ, बहुत कम कमीशन है, तीन रुपये है इसका बस कमीशन। सतहत्तर रुपये की ट्रिप थी, सतहत्तर पॉइंट नाइन्टी नाइन, उसमें मुझे कैश मिला। आ, मैं मेरी अर्निंग हुई तिहत्तर रुपये निन्यानवे पैसा की। मैंने कैश कलेक्ट किया था बिरासी रुपये। अब ये देखो सतहत्तर रुपये बिरासी रुपये, इसका भी एक ही ट्रिप मैंने वो करी थी। ये आपका हो गया, इसमें किलोमीटर नहीं दिख रहा शायद, हाँ किलोमीटर ये रहा बारह पॉइंट चार किलोमीटर का। तो इसका भी ओला वाला भी पैसे कम देता है। इक्कीस मिनट का ट्रिप था, बारह पॉइंट चार किलोमीटर का ओला वाला ही पैसे कम देता है। तो हमें सबसे बेस्ट लगा, आपको खुद पता ही कि हमें क्या बेस्ट लगा और आप, आपके लिए क्या सबसे बेस्ट है, कि आप ज़रूर एक बार ध्यान दें, गौर करें। और ये हमारी कल की कमाई है जो मैंने पार्ट टाइम में करा था, जो मैंने पार्ट टाइम में काम करा था। लगभग मैं नौ बजे ऑनलाइन आ गया था और सबसे पहला राइड मुझे रैपिडो का ही मिला था। तो सबसे पहला राइड मुझे रैपिडो का ही मिला था, तो मैं लेके चला गया था। उसके बाद रैपिडो के बाद दूसरी राइड मुझे उबर का मिल गया।
आप लोगों को खुद पता चल गया होगा कि हमने क्या काम किया, कितने किलोमीटर बाइक चलाई, कितने की इनकम की, कितने का ये है वो है, सब मिला जुला के समझो बात बराबर पर है। लेकिन मैं एक बात ये, आपने तीनों ऐप ओला, उबर और रैपिडो, तीनों ऐप को आप खुद कंपेयर करो। आपने खुद आपके सामने सामने में सारी बातें, कोई मैंने ये नहीं है कि मैंने अलग से डाल दिया हूँ, कुछ नहीं, लाइव है सब आपके सामने में है। आप खुद देख लो कि आपको कौन से फील्ड में काम करना है। मुझे तो सबसे बेस्ट लगा उबर, बाकी कमेंट करके आप लोग बताओ आपको ओला, उबर और रैपिडो इन तीनों ऐप में से सबसे बेस्ट कौन सा ऐप है, आप आप लोग हमें ज़रूर बताओ। कमेंट ज़रूर करना कि आपको कौन सा सही लगा। और ये सब इतनी मेहनत जो हमने आपके लिए किया है, आप एक लाइक तो आपकी बनता है, एक लाइक तो ज़रूर कर देना बॉस।